Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि चेक में हम कुर्ती जो है किस तरह से बना सकते हैं। और अगर आप चेक में सिंपल कुर्ती बनाने लगोगे ना तो इतनी अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन इसमें हल्का सा डिज़ाइन डालोगे ना तो बहुत सुंदर लगती है चेक में कुर्ती। आप इसके साथ जो है प्लाजो प्लेन भी वेयर कर सकते हो या सिंपल वैसा भी कर सकते हो। तो कपड़े को मैंने पहले देखिए डबल फोल्ड किया था, उसके बाद एक और फोल्ड किया, यानी कि ये चार तह जो है ये हमारी उस साइड को होनी चाहिए। और कुर्ती को दो भागों में हम डिवाइड करेंगे, एक हम टॉप पार्ट रखेंगे और एक बॉटम रखेंगे। बॉटम में हमने प्लेट्स जो है डालनी है। तो अभी मैं पहले टॉप पार्ट आपको दिखाती हूँ कि कितना लेना है। तो सिक्सटीन इंच का जो है हम टॉप पार्ट लेंगे। सिक्सटीन इंच का जो है परफेक्ट टॉप जो है वो बैठता है। तो सिक्सटीन इंच का पहले हम इस तरह से दोनों निशान लगा के, दोनों साइड निशान लगा के इसको कट कर लेंगे। और ये वाली कुर्ती स्टिच करना बहुत ज़्यादा आसान है। जैसे कि सिक्सटीन इंच का आपने टॉप रखा ना, तो बाकी की जो लेंथ है वो आप बॉटम से पूरी कर लीजिए, जितनी लंबी आपको कुर्ती रखनी है। सबका नाप अलग अलग होता है, आपको लॉन्ग कुर्ती रखनी है या थोड़ा शॉर्ट रखनी है, वो कपड़े के हिसाब से भी होता है कि जो है कपड़ा जो है आपके पास कितना है, तो उस हिसाब से आप पूरी कुर्ती की अपने नाप की लंबाई जो है वो रख सकते हैं। तो सबसे पहले टॉप पार्ट में ये काट रही हूँ, ऊपर मैंने इसमें तीरा में निशान लिया, तीरा जितना आपका होता है उसमें हाफ होता है। अब हम आर्म होल लेंगे, तो जितना आपने तीरा रखा उसमें हमें एक इंच प्लस करना है और आगे को इस तरह खुली वाली साइड जो होती है ना हमारी, उस साइड को जो है हमें निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर पूरा पैटर्न बनाने के लिए जितना तीरा रखा है उतना देखिए नीचे भी रख के मैंने ये जो है ऐसे निशान जो है वो बना लिया। अब यहाँ पे आर्म होल बना लेंगे और अब हम लेंगे छाती। तो जितनी आपकी छाती है उसमें आपको फोर्थ पार्ट रखना होता है। जैसे कि आपकी छाती जो है थर्टी सिक्स है तो उसका जो फोर्थ पार्ट हुआ वो नाइन इंच हुआ, तो ऐसे हमें रखना है और उसमें दो इंच हमें मार्जिन देना है। मार्जिन आप डेढ़ इंच भी दे सकते हैं। अब हमें कमर रखनी तो कमर सिक्सटीन इंच में देखिए हमने पूरा ही कट किया है। जितनी आपकी कमर है उसका भी फोर्थ पार्ट ही आपको करना है। जैसे हमने छाती का रखा था तो जितना रख के उसमें फिर हमें डेढ़ या दो इंच का मार्जिन देना है। मार्जिन से मार्जिन को मिलाएंगे और जो हमारा तैयार नाप है उसको हम तैयार नाप से मिलाएंगे। तो इस तरह से हम ये कुर्ती का ड्राफ्ट करेंगे और इसको फिर हम कट कर लेंगे। और हल्की सी कटिंग देखिए ये मैं तीरे की दे रही हूँ। ये देखिए इस साइड से गले की साइड को ये इस तरह से हल्की सी आधे इंच की कटिंग करनी है। अब देखिए नीचे का ये बॉटम है हमारा, तो बॉटम को जो देखिए लंबाई मैंने आपको बता दिया कि जितनी आपकी कुर्ती की लंबाई है वो पूरी रख लेंगे। और यहाँ पर आप या तो आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आप पूरे में प्लेट्स डाल सकते हैं, और अगर आपके पास कपड़ा कम है तो बीच सेंटर में जो है वो दो प्लेट्स आप डाल सकते हैं या तीन डाल सकते हैं। तो इस हिसाब से करना है।
तो सबसे पहले मैं कुर्ती की पूरी लंबाई रख लूँगी और जो फिर बाकी का बचेगा उसका हम बाजू बना लेंगे। तो इस तरह से ये देखिए कुर्ती को पूरा मैंने कट कर लिया है और ये इस तरह से देखिए यहाँ पे ये हमारी प्लेट्स जो है वो आएगी। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो बाकी का कपड़ा बचा है इससे हम इस तरह से देखिए डबल फोल्ड करके इसमें एक और फोल्ड देंगे और यहाँ पे इसका हम बनाएंगे बाजू। और मेरा जो ये कपड़ा है ना ये डबल अर्ज़ का यानी कि सिक्सटी का पन्ना है, तो ये मेरे सिक्सटी का पन्ने में ये सिंगल अर्ज़ में ही मेरा ये जो है वो बन रही है कुर्ती। और डबल अर्ज़ का ये कपड़ा है तो ये सिर्फ डेढ़ मीटर में ही मेरी कुर्ती देखिए बहुत अच्छे से ये आ गई है। और यहाँ से अब मैं ये बाजू जो है कट कर रही हूँ तीन इंच का नीचे को देखिए इस तरह से हम गुलाई में हमने जो है ऐसे आर्म होल की गुलाई देनी है और यहाँ से बाजू की मूरी आपको रखनी है, ये देखिए इस तरह से। और अब यहाँ से हम मिलाएंगे उन ऊपर आर्म होल के साथ, तो इस तरह से देखिए मिलाएंगे। खुले वाली साइड की तरफ जो है हमारा आर्म होल आना चाहिए। तो बस अब हम बाजू को भी कट कर लेते हैं। अब हमें कुर्ती का नेक बनाना है, तो ये ढाई इंच का मैं देखिए इस तरह से इसकी चौड़ाई रख रही हूँ, लंबाई मैं इसकी जो है छः इंच की रख रही हूँ। और यहाँ पे मैं हल्का सा जो है इस कुर्ती में डिज़ाइन बनाऊँगी और ये डिज़ाइन का वीडियो मैं अलग शेयर कर दूँगी, नहीं तो बहुत बड़ी हो जाती है वीडियो। तो इस तरह से ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया, तो दोनों को मैंने इकट्ठे ही कट कर लिया है और इसमें मैंने डालना है हल्का सा डिज़ाइन। तो देखिए अब मैं आपको बताती हूँ कि कुर्ती को स्टिच कैसे करना है। देखिए यहाँ पे बीच सेंटर में मैंने टक लगा लिया कैंची से और इसका भी अब हमने हाफ करना है। ऐसे ना हमें कुर्ती जोड़ने में जो है आसानी रहती है। ये देखिए इसका भी बीच सेंटर से इस तरह से हमें टक कर लेना है और कुर्ती को ऐसे करके अब मैं खोलूँगी, ये देखिए ऐसे करके। और अब ये वाला जो है बीच सेंटर से हमारा जो ना फिर आसानी रहेगी, हमारे जो कुर्ती का जो मार्जिन इधर उधर को नहीं जाएगा और बराबर हमारी जो है चुनट आएगी। तो ये अच्छा है, जितनी भी आपकी यहाँ पे चुनट दो आती है तीन आती है तो इस हिसाब से जो है यहाँ पे हमारी चुनट फिर आ जाएगी, आगे पीछे हमारा कपड़ा बिल्कुल भी नहीं होगा। और इसको हम देखिए इस तरह सीधा सीधा फिर मिलाएंगे और इधर ऐसे करके इसको हम फिर स्टिच करेंगे। नेक डिज़ाइन आपको मैं देखिए यहाँ पे मैंने ये नेक डिज़ाइन के लिए पट्टी काट ली है और हल्का सा बताती हूँ, वैसे ये मैंने डबल किया, देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करके इसमें मैंने प्रेस कर लिया है। तो नेक डिज़ाइन का जो ये वीडियो है ये मैं बाद में शेयर करूँगी। और प्लीज़ फ्रेंड्स अगर आप मेरी वीडियो में फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बने बेल आइकन के साथ। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। देखिए ये वाला मैं नेक डिज़ाइन बनाती हूँ, इसका वीडियो मैं ना अलग से शेयर कर दूँगी। तो इस तरह से देखिए हमारी ये चेक में बहुत सुंदर कुर्ती बनती है। बस चेक में जो है अगर आप कुर्ती बनाते हो तो उसमें हल्का सा आप डिज़ाइन देना तो बहुत अच्छी लगती है। और ये फैब्रिक रेयॉन में है, तो इसके साथ देखिए ये चेक में ही मैंने ये प्लाजो का वीडियो भी शेयर किया हुआ है, आप मेरी पिछली वीडियो में जाके देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने ये वाला प्लाजो जो है वो कटिंग और स्टिच करना बताया हुआ है। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे एक और नई ऐसी ही स्टिचिंग की वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
और प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। And thank you.